फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ लच्छा पराठा की रेसिपी। मैं दो तरीके से आज पराठा बना रही हूँ। I hope आपको पसंद आएगा, तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। पसंद आए तो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी हिट कर लीजिएगा। तो चलिए अब शुरू कर लेते हैं ये बढ़िया सा क्रिस्पी और टेस्टी लच्छा पराठा बनाना।
फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को हिट करके ऑल पर क्लिक कर लें ताकि हर न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल सके। तो चलिए अब शुरू करते हैं।
फ्रेंड्स, यहाँ मैं दो तरीके का लच्छा पराठा बना रही हूँ। तो पहले मसाला तैयार कर लेते हैं। यहाँ पे लिया हमने भुना हुआ जीरा, साथ में लिया है हाफ चम्मच मैगी का मसाला। आप इसकी जगह सांभर मसाला भी यूज कर सकते हैं। हाफ चम्मच ये लिया है हमने मिर्च का पाउडर, साथ में लेना है स्वाद के अनुसार से नमक। नमक थोड़ा ही डालेंगे, अभी हम जब डो लगाएंगे तो डो में भी हम नमक डालेंगे, इसलिए नमक हम यहाँ पे थोड़ा सा कम यूज कर रहे हैं। तो अच्छे से इसे मिक्स कर लेना है। बहुत ही चटपटा ये बनकर तैयार हो गया मसाला हमारा। चलिए इसे साइड में रखते हैं और अब हम अपना डो लगा लेते हैं। यहाँ पे हमने मैदा लिया है। वैसे तो ट्रेडिशनली ये मैदे से ही बनता है, बहुत सारे लोग आटे से भी बनाते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे मैदा लिया है। तो ये एक कप मैदे में हमने थोड़ा सा नमक डाला है स्वाद के अनुसार और एक चम्मच हमने डाला है रिफाइंड ऑयल। साथ में मैं यहाँ पे ऐड कर दे रही हूँ दो चम्मच गेहूँ का आटा। बहुत सारे लोग इसे सिर्फ आटे से बनाते हैं या सिर्फ मैदे से भी बनाया जा सकता है। मैं इसको मिक्स करके बना रही हूँ। तो इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। थोड़े थोड़े पानी के साथ इसका हमें डो लगा लेना है। डो हमें बिल्कुल आटे की तरह लगाना है, जिस तरीके से हम रोटी का आटा बनाते हैं, डो लगाते हैं, सेम उसी तरीके से हमें यहाँ पे बनाना है, मतलब थोड़ा सा सॉफ्ट। तो ये देखिए आटा हमने गूँथ कर तैयार कर लिया है। हाथ में थोड़ा सा ऑयल लगाकर भी एक बार अच्छे से ग्रेस कर लेंगे इस तरीके से, ताकि हम इसको रखें ना तो इस पर कोई पपड़ी ना पड़े। वो आटा हमारा बिल्कुल लगकर तैयार हो गया है। चलिए इसको ढक देते हैं और 10 मिनट छोड़ देते हैं। 10 मिनट बाद हम इसको बनाएंगे। तो 10 मिनट हो चुके हैं फ्रेंड्स। चलिए अब हम इसको एक बार चेक कर लेते हैं। आटा सेट हो चुका है। एक बार हाथ से चिकना कर लेंगे और फिर इसके पराठे तैयार करेंगे। तो हाथ से चिकना करते हुए मैंने यहाँ पे इसकी लोइयाँ बना ली हैं। तो इस तरीके से यहाँ पे इतने आटे में चार लोइयाँ तैयार की हैं हमने।
ये बहुत मोटा नहीं बनता है, ना ही बहुत पतला बनता है। तो इसके लिए थोड़ी बड़ी लोइयाँ हमने ली हैं और थोड़े से आटे के साथ, सूखे आटे से कोट करते हुए हमें इसको बेल लेना है, बिल्कुल रोटी के जैसे बेलना है। तो बस इस तरीके से हमें बेल लिया है। अब ऊपर से हम थोड़ा सा इस पर घी लगा लेंगे। आप यहाँ पे ध्यान रखें कि घी पूरी तरह मेल्ट नहीं होना चाहिए, थोड़ा टाइट घी यहाँ पे हमें यूज़ करना है। साथ में अब ऊपर से थोड़ा सा सूखा मैदा लगा देंगे इस तरीके से। और अब हमें इस तरीके से इसकी प्लेट्स बना लेनी है। देखिए बिल्कुल इस तरीके से, जिस तरीके से मैं बना रही हूँ ना, तो बस इस तरीके से हमें प्लेट्स बना लेनी है इनकी। बस आराम से उठाएंगे और इस तरीके से पीछे, है ना, जिस तरीके से हमें प्लेट्स बनाते हैं ना, इस तरीके से प्लेट्स तैयार कर लेनी है। बहुत ही आराम से हो जाता है। ध्यान रखना है जितनी आप छोटी प्लेट्स बनाएंगे उतनी ही ज़्यादा अच्छी लेयर्स आपके पराठे में निकल कर आएंगी। तो बस इस तरीके से हमें प्लेट्स कर लेनी है। फ्रेंड्स, मैं ये पहला तरीका आपको बता रही हूँ, आगे मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको बहुत सारे और तरीके बताने वाली हूँ, क्योंकि एक ही तरीके से नहीं बनता, बहुत तरीकों से बनता है। तो बस इस तरीके से आप फोल्ड करते जाएंगे। ठीक है, आराम से इस तरीके से घुमाते हुए इसको लास्ट में जो एंड है इसका, इसको हम चिपका देंगे अच्छे से। थोड़ा सा पानी लगा लें या फिर थोड़ा सा घी लगा लें, ऐसे चिपका देंगे। हो गया ना बढ़िया। अब इसको हाथ से चलिए थोड़ा सा दबा लेते हैं और अच्छी सी लोई तैयार कर लेते हैं। ये देखिए बिल्कुल इस तरीके से। अब थोड़ा सा आटा डस्ट करते हुए इसको अच्छे से बेल लेना है। बहुत हल्के हाथ से बेलना है, ज़्यादा दबा दबा कर नहीं बेलना है। ये देखिए बनकर तैयार हो गया हमारा एक पराठा। और आप इसमें लेयर्स अभी से देख पा रहे होंगे कितनी बढ़िया लग रही है। अभी ये बनने के बाद बहुत सारी लेयर्स के तैयार होंगी। तो हम इन्हें साइड में रखते हैं। और अब चलिए एक हम आपको दिखा देते हैं मसाले वाला पराठा किस तरीके से बनाएंगे। तो सेम हमने यहाँ पे एक रोटी ले लिया है और इसको इस तरीके से घी से ग्रीस कर दिया है। ऊपर से थोड़ा सा सूखा आटा डस्ट कर देंगे और साथ में यहाँ पे हम डाल देंगे अपने जो मसाले तैयार किए थे, इस तरीके से डाल देंगे। जैसे कि हमने आपको बताया कि हम आपको बहुत सारे तरीके बताने वाले हैं लच्छे पराठे के, तो एक वीडियो में सारा कवर करेंगे तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। सो उसके लिए आप नेक्स्ट वीडियो का वेट कीजिएगा। तो बस चलिए इस तरीके से हमने थोड़े से तिल भी ऊपर से गार्निशिंग के लिए डाल दिए हैं और बस इसको भी सेम उसी तरीके से उठाते हुए प्लेट्स बना लेनी है। तो बढ़िया से उठा लीजिए आराम से, ये देखिए, और इस तरीके से थोड़ा सा आगे टर्न करेंगे, फिर थोड़ा सा पीछे, तो इस तरीके से करते हुए प्लेट्स तैयार कर लेंगे। देखिए बहुत ही आराम से हो जाता है।
आप थोड़ा सा सूखा आटा डस्ट करके ही बनाइएगा ना तो बिल्कुल परेशानी नहीं होगी, ये नीचे से चिपकेंगे भी नहीं। तो बस इस तरीके से प्लेट्स डालते जाएँगे। ये देखिए, बहुत ज़्यादा हाथ से चिपकाएँगे नहीं, थोड़ा सा ही चिपकाएँगे, नहीं तो ये ज़्यादा चिपक जाएँगी तो प्लेट्स हमारी खुलकर नहीं आएँगी, यानी लेयर्स जो है ना वो खुलकर नहीं आएगी। तो बस इस तरीके से बना लेंगे। एंड सॉरी गाइस, यहाँ पे थोड़ा सा प्लेटफॉर्म आपको मेसी लग रहा होगा तो मसाले थोड़े से गिरेंगे तो मेसी तो होगा ही। तो बस इस तरीके से करते हुए अब हम इसको रोल कर लेंगे। बस इस तरीके से जैसे हमने सिंपल सा वाला पराठा जो बनाया है उसको हमने रोल किया ना, बिल्कुल सेम उसी तरीके से इसको भी रोल कर लेना है। और यहाँ पे एंड को इस तरीके से चिपका देना है, बिल्कुल इस तरीके से। हाथ से थोड़ा सा प्रेस करेंगे, प्लेटफॉर्म पर थोड़ा सा सूखा आटा डस्ट करेंगे और इसको अच्छे से बेल लेंगे। बिल्कुल हल्के हाथ से बेलना है, ज़्यादा टाइट हाथ से नहीं बेलना है। सो बस देखिए बनकर तैयार हो गई हमारी ये वाली भी अच्छी सी लेयर वाली बढ़िया सा पराठा। तो इसको भी हम रख लेते हैं साइड में और अब चलिए इनको हम सेक लेते हैं। तो यहाँ पे हमने नॉर्मल घर में रोटी बनाने वाला तवा यूज किया है और ये थोड़ा सा जब गर्म हो गया तो हमने यहाँ पे पराठे को डाल दिया है बिल्कुल इस तरीके से। और अब हम आराम से इसे सेकने देंगे लो मीडियम फ्लेम पर। और जब देखेंगे थोड़ा सा एक साइड सिक जाए अच्छे से, जिस तरीके से नॉर्मल घर में जो पराठे हम बनाते हैं ना, जब एक साइड से सिक जाते हैं तो हम टर्न करते हैं, सेम उसी तरीके से जब एक साइड सिक जाए तो हमें इसे टर्न कर देना है। और उसके बाद आपको घी पसंद है तो आप घी लगाइए और ऑयल पसंद है तो आप ऑयल लगाइए। मैं यहाँ पे थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल यूज़ कर रही हूँ, तो मैंने अच्छे से चम्मच के हेल्प से लगा दिया है। बस सेम इसी तरीके से जब एक साइड सिक जाए तो हमें दूसरी साइड फिर से टर्न कर देना है। ये देखिए, और लेयर्स आप देख पा रहे होंगे एकदम बढ़िया सी आ रही है ना लेयर खुलकर। अभी जिस तरीके से इसे पकाते जाएंगे ना ये लेयर्स अपने आप खुलती हुई आ जाएंगी। तो बस ऊपर से फिर से हमें इस तरीके से लगा देना है और बस दोनों साइड से पलटते हुए घुमाते हुए अच्छे से हमें इसे सेक लेना है। ये देखिए कलर कितना बढ़िया आ रहा है ना, और लेयर भी मैं आपको अभी पास से दिखाऊंगी, आप देखिएगा कितनी बढ़िया लेयर्स आती हैं। चलिए एक पराठा हमारा सिक कर तैयार है। अब हम इसको आपको उठाकर दिखाते हैं पास से कितना बढ़िया लग रहा है ये। तो चलिए उठा लेते हैं अब इसको और हम आपको पास से इसके लेयर्स दिखाते हैं।
तो ये देखिए कितनी बढ़िया लेयर्स लग रही है ना। अब ये थोड़ा गर्म है तो मैं हाथ से नहीं दिखा पा रही। ये देखिए कितनी अच्छी लेयर्स खुलकर आ रही हैं। अब ये थोड़ी करारी भी लग रही है, थोड़ा रखने के बाद सॉफ्ट होंगी तो देखिएगा कितनी अच्छी लगती हैं। तो इसे प्लेट्स में निकाल लेंगे और बस इसी तरीके से हम अपनी दूसरी वाली जो पराठे है ना उसको भी हम सेक लेंगे। लो मीडियम फ्लेम पर हम पराठे को डालेंगे और एक साइड सिक जाएगा तो हम इसे टर्न कर देंगे। और बस आपको घी पसंद है, तेल पसंद है, जो भी पसंद है आप यहाँ पे लगा लेंगे। और सेम जिस तरीके से हमने पहला वाला पराठा सेका था, घुमाते हुए इस तरीके से पराठे को सेक लेंगे। ये देखिए जब एक साइड पक जाए तो हमें दूसरे पराठे को भी अच्छे से सेक लेना है। और ये जो मसाले वाला पराठा है ना गाइस, इतना टेस्टी लगता है। एक बार इस तरीके से मसाले वाला पराठा बनाकर खाइएगा, बहुत मज़ा आने वाला है आपका। आप ज़रूर से लच्छा पराठा बनाए होंगे पर इस तरीके से मसाले वाला नहीं बनाए होंगे ना, तो एक बार मसाले वाला पराठा बनाकर देखिएगा, बहुत मज़ा आने वाला है, एकदम चटपटा स्वाद आने वाला है। तो ये देखिए मसाले वाला पराठा भी हमारा तैयार है। तो चलिए गरम गरम सी सब्जी के साथ, चटनी के साथ, जिसके भी साथ आपको पसंद है हम सर्व कर लेते हैं। और ये देखिए बढ़िया सा लच्छा पराठा हमारा तैयार है। कैसा लगा आपको गाइस वीडियो, आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को भी हिट कर लीजिएगा। मिलते हैं एक नए वीडियो में। Thank you for watching.